आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप wondershare filmora को यूज करके Double role वीडियो बना सकते हैं। और इस तरह की Double role वीडियो को बनाने के लिए आपको कोई भी green screen की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। यहाँ पर मैं आपको आज ऐसा तरीका बताने वाला हूँ जिसके माध्यम से आप बहुत ही ज़्यादा आसानी से डुअल रोल या फिर उससे ज़्यादा भी रोल क्रिएट कर सकते हैं। तो अगर आप यह जानना चाहते हैं तो आप शुरुआत से लेकर लास्ट तक हमारी इस वीडियो को जरूर देखें। मेरा नाम है शुभम अग्रवाल और आप देख रहे हैं cyber Baba YouTube channel. Okay guys, तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि फाइनली हम आ चुके हैं wondershare filmora पर और यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने दो वीडियो को शूट किया है। सबसे पहले मैं वीडियो को प्ले करके आपको बताता हूँ ताकि आप क्लियरली समझ सकें कि किस तरह से आपको वीडियो को शूट करना होता है। तो सबसे पहले हम अपनी फर्स्ट वीडियो को प्ले करते हैं। आज के इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं कि कैसे आप wondershare filmora को यूज करके Double role वीडियो बना सकते हैं। अब अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि मैं कुछ टाइम के लिए साइलेंट हो गया हूँ। वीडियो हमारी कंटिन्यू रिकॉर्ड हो रही है बट यहाँ पर मैं साइलेंट हो चुका हूँ। अब हम चलते हैं हमारी सेकंड वीडियो की तरफ। और इस तरह की Double role वीडियो को बनाने के लिए आपको कोई भी green screen की रिक्वायरमेंट नहीं होगी। यहाँ पर आप एक चीज़ को नोटिस करेंगे कि फर्स्ट वीडियो में हम इस फ्रेम में हैं, यहाँ पर भी आप देखेंगे फर्स्ट वीडियो में हम इस फ्रेम में हैं और सेकंड वीडियो जो हमने रिकॉर्ड की है उसमें हम इस फ्रेम में हैं। अब हमको इन दोनों वीडियो को मर्ज करना है और एक डुअल रोल वीडियो को क्रिएट करना है। तो सबसे पहले आपको शूटिंग का तरीका पता चल गया कि किस तरह से आपको वीडियो को शूट करना होता है। आपको अलग-अलग एंगल में जाकर वीडियो को शूट करना होता है। नोटिस आपको सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ का रखना है कि इन दोनों फ्रेम के बीच में थोड़ा सा गैप हो ताकि आप आसानी से उसे इरेज कर सकें। मेरा कहने का जो मतलब है वह यह है कि हम आसानी से मास्क को अप्लाई कर सकें। तो इस तरह से पहले हमने दोनों वीडियो को शूट किया है। यहाँ पर आप देखेंगे कि मैंने खाली स्पेस को छोड़ा हुआ है जहाँ पर मैं साइलेंट हूँ। तो सबसे पहले आपको करना क्या है, इस लेयर के ऊपर आपको सेकंड लेयर को लेकर जाना है। तो यहाँ से हम इसे ड्रैग एंड ड्रॉप करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि हमने इस लेयर के ऊपर इस लेयर को रख दिया है। ठीक इसी तरह से हम इस ऑडियो फाइल्स को ले चलते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी यह ऑडियो फाइल्स आ चुकी है। एक बार हम वीडियो को प्ले करते हैं। बना सकते हैं और इस तरह की Double role वीडियो को बनाने के लिए अभी आप देखेंगे कि वीडियो हमारी प्ले तो हो रही है बट दोनों वीडियो हमारी साथ में प्ले नहीं हो रही हैं। यहाँ पर आपको पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट देखने नहीं मिल रहा है। तो यह आप कैसे करेंगे, बहुत ही ज़्यादा आसान है। इसके लिए आपको जाना है सिंपली इफेक्ट्स पर। यहाँ पर आप देखेंगे ऊपर आपको इफेक्ट्स का ऑप्शन देखने मिल जाता है। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है।
जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे आपको यूटिलिटी का एक ऑप्शन मिल जाता है, आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाता है जो कि है इमेज मास्क। सिंपली आपको इस मास्क को ड्रैग एंड ड्रॉप करना है अपनी टॉप लेयर पर। तो यहाँ पर हमने इस मास्क को ड्रैग एंड ड्रॉप किया। अब यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारी दोनों वीडियो आपको दिखाई दे रही हैं। यहाँ पर हमारा सेकंड वीडियो का फ्रेम भी आपको दिखाई दे रहा है और फर्स्ट वीडियो का भी फ्रेम आपको दिखाई दे रहा है, बट यह प्रॉपर तरीके से मर्ज नहीं है। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि अपनी फर्स्ट लेयर पर डबल क्लिक करना है। जो लेयर टॉप पर होगी उस पर ही हम एडिटिंग करते हैं, क्योंकि जो नीचे की लेयर होती है उसे हम एज अ सेकेंडरी लेयर के रूप में यूज़ करते हैं। तो सबसे पहले हम फर्स्ट लेयर पर डबल क्लिक करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे कि वीडियो इफेक्ट्स ऑलरेडी अप्लाई हो चुका है। सिंपली आपको इसे एक्सपांड करना है। यहाँ से हमारा मास्क एक्सपांड हो चुका है और यहाँ से अब आपको सिलेक्ट करने हैं मास्क। यहाँ पर आप देखेंगे आपको मल्टीपल मास्क मिल जाते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार। बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा सर्कल मास्क सेलेक्ट होता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, बट अभी हमको सर्कल की रिक्वायरमेंट नहीं है तो यहाँ से हम इस लास्ट वाले मास्क को सेलेक्ट करेंगे। सिंपली आपको डबल क्लिक करना है इस मास्क पर। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे कि हमारा यह मास्क अप्लाई हो चुका है। अब आपको उसको अरेंज करना होता है अपनी वीडियो के फ्रेम के अनुसार। आपको अपनी रिक्वायरमेंट के अनुसार इसे सेट करना होता है और सेट करने के लिए यहाँ पर आपके पास ऑप्शन भी होते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे सबसे पहले हम चेंज करेंगे x की वैल्यू और आउटपुट चेक करेंगे किस तरह से आपको आउटपुट दिखाई दे रहा है। तो यहाँ से हम इसे इंक्रीज करते हैं। इंक्रीज करने पर यहाँ पर आप देखेंगे टोटली इरेज हो चुका है। तो हमको इसे फुल फ्रेम में रखना है, तो हम इसे अपोजिट डायरेक्शन पर लेकर जाएंगे। तो अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि हमारा सेकंड फ्रेम भी आ रहा है। अब इस सेकंड फ्रेम को हम बिल्कुल सेंटर पर रखेंगे। यहाँ पर आप देखेंगे आपको एक हल्की सी लाइनिंग दिखाई दे रही है, तो इसे हम एडजस्ट करेंगे। और इसीलिए मैंने आपसे पहले ही बोला था कि वीडियो जब भी आप रिकॉर्ड करें तो बीच में हल्का सा गैप हो। यहाँ पर आप देखेंगे यह गैप आपको दिखाई दे रहा है, तो इससे आपको प्रॉपर वीडियो को शूट करने में आसानी होगी। तो इस तरह से हमने इसे अरेंज किया। अगर आप इसे वर्टिकली अरेंज करना चाहते हैं तो यहाँ से आप y की वैल्यू को इंक्रीज या फिर डिक्रीज करेंगे। तो इस केस में हम इसकी वैल्यू जीरो ही रखते हैं। अभी यहाँ पर आप देखेंगे कि हम दोनों ही फ्रेम पर आ चुके हैं। अब एक बार हम वीडियो को फिर से प्ले करते हैं।
वीडियो बना सकते हैं और इस तरह की Double role वीडियो को बनाने के लिए आपको
तो फ्रेंड इस तरह से आप Double role वीडियो को क्रिएट कर सकते हैं बिना किसी green screen के। यहाँ पर बस आपको फोकस यह करना होता है, फर्स्ट वीडियो की शूटिंग के दौरान थोड़ी देर आपको साइलेंट रहना होता है ताकि आप सेकंड वीडियो के ऑब्जेक्ट को भी वहां पर ला सकें।
सो फ्रेंड फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक ज़रूर करें। अगर आप हमारे चैनल पर new हैं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। एक नए वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए हैशटैग cyberbaba.